दोस्तों आपका स्वागत है technology update के एक नए एपिसोड में। आज के एपिसोड में हम बात करने वाले हैं टेक्नोलॉजी की दुनिया में क्या-क्या चल रहा है, क्या-क्या नया हुआ। जैसे कि आपको पता है नॉर्थ इंडिया में कड़ाके की ठंड पड़ रही है बेटे, काम करने का मन नहीं करता है और ऐसा लगता है जैसे हाथ पैर फील ही नहीं हो रहे। नहाने का तो भूल ही जाओ, सागर भाई पता नहीं कितने सालों से नहीं नहाए हैं, लेकिन फिर भी तरोताजा लग रहे हैं दोस्तों। <laughs> खैर ये बात की बातें हैं। आज मैं बात करने वाला हूँ चैट जीपीटी के बारे में। क्या आपको मालूम है न्यूयॉर्क की बहुत सारे स्कूल्स में चैट जीपीटी को बैन कर दिया गया, यानी कि जो स्टूडेंट्स है वो एक्चुअली चैट जीपीटी को इस्तेमाल करके अपना होमवर्क कर रहे थे, जिससे बहुत सारे स्कूलों का कहना है कि उनकी लर्निंग एबिलिटीज अफेक्टेड हो रही हैं। सो ये इतना एक्यूरेट लिखता है और इतने यूनिक आर्टिकल्स लिखता है, एसे लिखता है, आंसर्स देता है कि ऐसा लगता है कि किसी इंसान द्वारा लिखे गए हैं और वो एक तरह का होमवर्क हो सकता है। लोग उसको उठा के हैंडराइटिंग वाले उसमें करके उसे प्रिंट आउट निकाल के अपने प्रोजेक्ट्स कंप्लीट कर रहे हैं। बहुत सारे लोग तो एग्जाम में इसकी मदद ले रहे हैं, ऑनलाइन एग्जाम्स देने में, और पास हो रहे हैं और अच्छे नंबर ला रहे हैं। सो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम निकल कर आई है टीचर्स के लिए कि बच्चे भाई चैट जीपीटी का इस्तेमाल कर रहे हैं और पढ़ाई लिखाई उन्होंने लगभग छोड़ दी है। अगली खबर और रिपोर्ट निकल कर आ रही है शाओमी की तरफ से कि Redmi Note 12 जो है लॉन्च हो चुका उनका। Note 12, Note 12 Pro Plus ऐसे करके जो प्रो मॉडल है उनके, जो प्लस मॉडल है वो दो हैं, वो अलग हैं, जो बेस मॉडल है वो अलग है नोट 12 का। ये सारे ही डिवाइस आपको 5G फंक्शनैलिटी के साथ मिलते हैं। और जब बात करें बेस मॉडल की नोट 12 की, तो वो 48 मेगापिक्सल के साथ आता है। स्नैपड्रैगन का जेन 4 कौन सा करके स्नैपड्रैगन प्रोसेसर दिया हुआ है, डिसेंट सा फोन है, लेकिन इसमें कुछ ऐसे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है। तो वो 17,000 को से शुरू होता है जैसे नॉर्मली नोट फोन्स होते हैं शाओमी के, रेडमी के। लेकिन यहाँ पर बात करें प्रो और प्रो, प्रो प्लस मॉडल की, तो उसमें 200 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिला है। मीडियाटेक का 1080 डायमेंसिटी का जो एसओसी है वो देखने को मिला है। सो वो 30,000 कुछ का या 34,000 कुछ में भी मिलने की बात हो रही है। सो इसका मतलब ये पहला ऐसा नोट सीरीज का फोन है रेडमी का जो इतना 30,000 की ऊपर कीमत पर मिल रहा है, 34,099 समथिंग कुछ मिल रहा है। सो भाई अब रेडमी के फोन्स भी ऐसे बन रहे हैं कि भाई वो अब एक आईफोन के टक्कर करने वाले हैं। बहुत सारी जगहों पे आप लिटरली जो आईफोन्स हैं वो 34,000 में खरीद सकते हैं। हालांकि आईफोन 12 ही मिलेगा, 13 ही मिलेगा बहुत सारे ऑफर वगैरह लगा के, लेकिन इस कीमत तक आईफोन भी आ जा रहे हैं जिस कीमत तक रेडमी के अभी लेटेस्ट फ़ोन आपको देखने को मिल रहे हैं। ध्यान दें कि इसमें बहुत ही फास्ट 5G कनेक्टिविटी आपको देखने मिलेगी। कैमरा बहुत अच्छा बता रहे हैं, हालांकि मैंने चेक नहीं किया है। ये तो अपनी बड़ाई करते ही हैं, अपनी वेबसाइट पर जाकर लिखते ही हैं इतनी बैटरी, ये कैमरा के सैंपल्स वगैरह हैं। अब वो कितने सच्चे होते हैं ये बात आप मुझसे ज़्यादा जानते हो क्योंकि आपने ये फ़ोन खरीदे होंगे और आपके हाथ में अभी जो फ़ोन है उसकी वेबसाइट पर जाकर उसका जो ऐड बना था उसको जाकर देखिए और पता लगाइए कि क्या जो ऐड में दिखाया गया था उस वक्त, क्या ये वही चीज़ है जो आपको अपने फ़ोन में मिल रही है, और मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए। तो ये एक खबर है कि भाई नोट सीरीज़ बहुत पॉपुलर होती है इंडिया में और ये लॉन्च हो चुकी है, इसको अनवील कर दिया गया है। रिव्यू करने के लिए आपको जो डिवाइसेस वगैरह अगर आप क्रिएटर हैं तो मिल जाएंगे, हम तो रिव्यू करते नहीं हैं, तो आगे आपको इसके बारे में और खबर मिल जाएगी।
अगली खबर निकल कर आ रही है बीएसएनएल के 5G की। देखो बीएसएनएल के 4G का तो अभी ठिकाना है नहीं, बहुत सारी जगहों पे नहीं है, अभी भी 3G ही चल रहा है पूरे इंडिया में कंट्री वाइड। लेकिन बात यह हो रही है, मिनिस्टर वगैरह ये कर रहे हैं कि 2024 तक पूरी जगहों पर बीएसएनएल का 5G आ जाएगा, यानी कि कस्बे कस्बे में, गांव-गांव में जहां भी बीएसएनएल का कवरेज है वहां पर 5G services आपको देखने को मिलेंगी। अब ये बहुत बड़ा क्लेम है क्योंकि ठीक से 4G भी नहीं आया है और ये डायरेक्टली 5G launch करने की बात कर रहे हैं। ये कैसे होगा I don't know, but ये पॉसिबल है because BSNL का जो कवरेज है वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक, मतलब बहुत अच्छा है, क्योंकि ये कस्बे कस्बे गांव-गांव तक, सुदूर इलाकों तक, पहाड़ों में ले लो, प्लेन एरियाज में ले लो, अपना साउथ में चले जाओ, हर जगह, नॉर्थ ईस्ट चले जाओ, हर जगह बीएसएनएल का कवरेज है वाया फाइबर ऑप्टिक। और इनका मोबाइल नेटवर्क भी बहुत भारत में पक्के हैं क्योंकि ये उन कंपनियों में से है या इन सर्विसेज में जो भारत में सबसे पहले जो मोबाइल सर्विसेज लेकर आई थी, तो उस चीज़ का इन लोगों को फ़ायदा है। बट अभी लेटेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर लगाने में और लेटेस्ट सर्विस प्रोवाइड करने में ये कितना आगे बढ़ते हैं ये तो वक्त ही बताएगा। 2024 तक इंतजार करते हैं और देखते हैं कि बीएसएनएल क्या वाकई में 5G launch कर पाएगा। अगर आपके घर में कोई कंप्यूटर है या आपके पापा मम्मी कोई कंप्यूटर इस्तेमाल करते हैं या किसी ऑफिस में या स्कूल में कहीं भी आप Windows 7 और विंडोज़ 8.1 इस्तेमाल कर रहे हैं तो इस्तेमाल करना बंद कर दीजिए, क्योंकि अब 9 जनवरी से, अभी इसी 9 जनवरी से उसमें क्रिटिकल सिक्योरिटी अपडेट्स मिलना बंद हो जाएंगे। मुझसे सब बहुत सारे लोग बोलेंगे सागर भाई विंडोज़ 8 को और 7 को बंद हुए काफ़ी वक्त हो चुका है, तो ये अभी आप क्या बोल रहे हो। देखो जब विंडोज़ बंद होती है ना तो उसमें कुछ एक्सटेंडेड सपोर्ट भी मिलती है। ऐसा नहीं होता है कि विंडोज़ अभी बंद हो गई इसके लिए अपडेट नहीं आ रहे तो कंप्लीटली बंद हो गए। बहुत सारे लोगों को थोड़ा सा एक्सटेंडेड सिक्योरिटी के सपोर्ट, क्रिटिकल सिक्योरिटी फ्लॉज हैं जो बहुत बड़े-बड़े सिक्योरिटी के फ्लॉज या कमियां जो निकलती हैं उसके पैचेस वो बाद में भी थोड़ा बहुत देता है, कंप्लीटली एक साथ बंद नहीं करता। कुछ लोगों को देता है जो जिन्होंने लिया होता है या कुछ एक्सटेंडेड उन्होंने कुछ वारंटी या कुछ ऐसा लिया होता है, सपोर्ट मिलता है उनको। लेकिन अब मैं बता दूं विंडोज 8.1 और 7 में एकदम कंप्लीटली बंद हो जाएंगे, कोई क्रिटिकल फ्लॉ कुछ भी, मतलब अगर आप इन ऑपरेटिंग सिस्टम को इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप अपने भरोसे हैं, माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से कोई सपोर्ट कुछ नहीं, कुछ नहीं मिलेगा। सो अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं Windows 7 और 8.1 किसी भी कंप्यूटर में तो उसे यथाशीघ्र अपडेट कर लीजिए, अपग्रेड कर लीजिए, ताकि आप सिक्योरिटी के हिसाब से अच्छे रह पाएं। मैं आपको बताऊं, अगर आप अपने कंप्यूटर में अभी भी विंडोज़ 8 और 7 इस्तेमाल कर रहे हैं और आपका कंप्यूटर इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है और आप कोई फॉरेन पेन ड्राइव कुछ ऐसा फॉरेन डिवाइस से कनेक्ट नहीं कर रहे हो, कुछ कनेक्टिविटी नहीं है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। ऐसा कंप्यूटर जो सिर्फ टाइपिंग के लिए है, जिसमें आप एक्सटर्नल कोई पेन ड्राइव नहीं लगा रहे हैं, इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है, डेटा आ जा बाहर से नहीं रहा है, तो आपको कोई भी परेशानी वाली बात नहीं है, आप उसे ज़िंदगी भर इस्तेमाल कर सकते हैं। बट अगर आपको इंटरनेट इस्तेमाल करना है, दूसरों की पेन ड्राइव लगानी है, तो इस चीज़ को देखते हुए भाई आपको वो इस्तेमाल नहीं करनी। और इसी के साथ अगली खबर निकल कर आ रही है गूगल क्रोम की तरफ से। गूगल क्रोम का अभी 109 वर्जन चल रहा है, जो कि सबसे लेटेस्ट माना जा रहा था, लेकिन फरवरी में इसका 110 वर्जन आने वाला है। 109 वर्जन जो है वो लास्ट वर्जन होगा गूगल क्रोम का जो Windows 7 और 8.1 को ऑफिशियली सपोर्ट करेगा। आपको मालूम है खत्म हो रहा है सपोर्ट यार, विंडोज़ 8 और 7 का एकदम खत्म हो रहा है, एकदम बंद कर देगी, कोई सपोर्ट नहीं देगी जो माइक्रोसॉफ्ट है, तो इससे तो प्रॉब्लम है। तो ये लास्ट वर्जन होगा 109 क्रोम का। उसके बाद जैसे ही 110 आएगा ना फरवरी में, तो उसकी एक रिक्वायरमेंट हो जाएगी कि आपको कम से कम विंडोज़ 10 चाहिए और विंडोज़ 11 है तो ज़्यादा है। विंडोज़ 10 से नीचे अगर आपकी विंडोज़ है तो नया गूगल क्रोम सपोर्ट नहीं करेगा। ये इसलिए हो रहा है कि गूगल क्रोम में बहुत ड्रास्टिक चेंज आ रहे हैं, कुछ ऐसे नए फीचर आ रहे हैं कमाल के जिसको पुरानी विंडोज सपोर्ट नहीं करती, सिक्योरिटी के हिसाब से कह लो या फीचर वाइज भी कह लो। सो इसीलिए अगर आप लेटेस्ट इंटरनेट इस्तेमाल करना चाहते हो तो आपको विंडोज 10 ही यूज़ करनी चाहिए या 11 ही यूज़ करनी चाहिए, 7 या जो भी आपका 8.1 है ये सब यूज़ नहीं करनी चाहिए। अब मुझे नहीं पता क्या वजह है कि आप विंडोज़ 8 इस्तेमाल कर रहे हो, आप मेरे हिसाब से तो बहुत ही बेकार विंडोज़ रही वो, लेकिन फिर भी अगर इस्तेमाल कर रहे हो तो इस्तेमाल करना बंद कर दो अगर आप गूगल क्रोम के लेटेस्ट वर्जन को इस्तेमाल करना चाहते हो और इंटरनेट पे सेफ एंड सिक्योर रहना चाहते हो तो। अब बहुत सारे लोगों का ये मानना है, अगला अपडेट है कि भाई ट्विटर पे आप ट्विटर ब्लू का सब्सक्रिप्शन ले लो, पैसे दे दो और आपको Blue tick मिल जाएगा। ऐसी बहुत सारी यूट्यूब वीडियोस बन रही हैं जो बोल रही हैं कि भाई इलन मस्क को अब सिर्फ पैसा चाहिए, आप पैसा दे दीजिए आपको Blue tick मिल जाएगा। आपने ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा होगा जो इतने पॉपुलर नहीं लेकिन फिर भी Blue tick लेके घूम रहे हैं। आपने ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा होगा जो बहुत पॉपुलर है लेकिन फिर भी उन्हें Blue tick नहीं मिला है। देखो ये है इन लोगों की खुद की रिक्वायरमेंट है, खुद की वो है। जब आप इनको Blue tick अप्लाई करने जाओगे तो ये बोलेंगे कि आपके बारे में 5 आर्टिकल किसी न्यूज़ वेबसाइट पे पब्लिश होने चाहिए, आप एक पब्लिक फिगर होने चाहिए, ये सारे इनके क्राइटेरिया होते हैं। लेकिन लोगों के बीच में ये भी कंफ्यूजन है कि भाई सही में पॉपुलर होना और अपने बारे में न्यूज़ वेबसाइट्स में 5 आर्टिकल पब्लिश होना ज़रूरी है न्यूज़ मीडिया में, या इस चीज़ को आप प्रूव कैसे करोगे कि आप एक वेल नोन पर्सनैलिटी हो। तो इन लोगों का क्राइटेरिया पता है क्या है कि न्यूज़ वेबसाइट में आपके बारे में आर्टिकल पब्लिश होने चाहिए। न्यूज़ वेबसाइट्स आजकल पेड बेसिस पर काम करती हैं, इस चीज़ को आराम से अब्यूज़ किया जा सकता है। सो, क्या होता है कि वो न्यूज़ वेबसाइट्स को कुछ पैसे देते हैं तो वो उनका इंटरव्यू जैसा जो आर्टिकल है वो उनके नाम से पब्लिश कर देते हैं। ये चीज़ें जब 5 आर्टिकल पब्लिश हो जाते हैं तो उनके लिंक्स उठा के ये ट्विटर को दे देते हैं या इंस्टाग्राम को या Facebook पर दे देते हैं, और Facebook इस चीज़ से ये समझता है कि ये इंसान वाकई में बहुत पॉपुलर है। लेकिन सोशल मीडिया में जाकर देखें, लोगों के बीच जाकर देखें तो वो इतना पॉपुलर नहीं है। मात्र सिर्फ उनके न्यूज़ आर्टिकल पब्लिश कर देने से कोई इंसान पब्लिश मतलब पॉपुलर नहीं हो जाता। तो इस चीज़ को यूज़ भी करते हैं लोग, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि अगर आप पॉपुलर नहीं हो और आप सिर्फ आ, कुछ पैसे दे दे रहे हो ट्विटर ब्लू सब्सक्रिप्शन में आपको Blue tick मिल जाएगा। नहीं, इनका जो लेगेसी क्राइटेरिया है वो तो आपको फुलफिल करना ही पड़ेगा, यानी कि आपके आर्टिकल पब्लिश होने चाहिए, आप वेल नोन फिगर होने चाहिए, उसके बाद आपको मंथली फीस भी देनी पड़ेगी ट्विटर पे, तभी आपको Blue tick मिलेगा। खुशी की बात यह है और दुख की बात भी यह है कि भारत में ब्लू सब्सक्रिप्शन अभी तक आया नहीं है। यूके, कनाडा और बहुत सारे कंट्रीज में आ गया, लेकिन भारत में ब्लू सब्सक्रिप्शन नहीं है। लेकिन फिर भी बाहर की कंट्री से या किसी तिगड़म लगा के लोग यहाँ पर ब्लू सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं। सो अगर आप प्लान कर रहे हो कि आप ट्विटर को पैसे दे दोगे और आपको Blue tick मिल जाएगा, तो ऐसा अभी बिल्कुल नहीं होने वाला है। और अगर आप भारत में रहते हैं तो मैं आपको ब्लू सब्सक्रिप्शन लेने का रिकमेंड अभी करता ही नहीं, क्योंकि भारत में ऑफिशियली ये लॉन्च हुआ ही नहीं है। इसी के साथ हम बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ, जो कि CES से आ रहा है, जो अभी रिसेंटली हुआ है, हो रहा है, जो नई नई खबरें वहाँ से निकल कर आ रही हैं कि स्नैपड्रैगन ने ऐसी चीज़ निकाली है कि एंड्रॉयड का जो है ना, मतलब उनका स्नैपड्रैगन जेन एट टू जो उनका एसओसी है वो एक्चुअली सैटेलाइट कम्युनिकेशन को सपोर्ट करता है, जो उनका आरएफ मॉडम है। सो दैट मीन्स जितने भी स्मार्टफोन स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 के साथ आ रहे हैं वो सैटेलाइट के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं, वो उनकी मॉडम की कैपेबिलिटी ऐसी है। ये फंक्शनैलिटी अभी सिर्फ एप्पल आईफोन के लेटेस्ट मॉडल में ही देखने को मिलती है, लेकिन अब एंड्रॉयड में नहीं थी। लेकिन जो भी एंड्रॉयड फोन इस स्नैपड्रैगन के इस एसओसी को सपोर्ट करेंगे, या कोई टैबलेट या कोई आईओटी, कार्स, लैपटॉप, जो भी इसको सपोर्ट करेंगे, वो सैटेलाइट की मदद से आप अपने दोस्त को मैसेज कर सकते हो। देखो ये चीज आईफोन में सिर्फ इमरजेंसी के केस में है, एसओएस में, लेकिन एंड्रॉयड में एसओएस में नहीं। आप नॉर्मली भी इरिडियम नाम की एक इनकी सैटेलाइट कंपनी है जो कि प्रोवाइड करती है सैटेलाइट कम्युनिकेशन, उसके साथ मिलकर स्नैपड्रैगन के एसओसी ने ऐसी फंक्शनैलिटी निकाली अपने आरएफ आरएफ मॉडम से कि अपने दोस्त को अगर आपके पास नेटवर्क भी नहीं आ रहे हैं तो आप जस्ट सैटेलाइट का इस्तेमाल करके अपने दोस्त को एसएमएस या पिक्चर या कोई भी चीज़ भेज सकते हो और उससे एक्चुअली में चैट कर सकते हो। यानी कि अब दुनिया ऐसी हो जाएगी कि अगर आपका कंपनी जियो एयरटेल अगर आपको नेटवर्क नहीं भी दे रहे हैं तो आप सिर्फ स्नैपड्रैगन की उसकी मदद से ही लोगों को मैसेज भेज पाएंगे। तो इन्होंने एक अलग जरिया बना दिया कम्युनिकेट करने का, ये बहुत अच्छी चीज़ है। अब एंड्रॉयड और एप्पल आईफोन लगभग बराबर हो जाएंगे। मैं तो यही कहूँगा कि एंड्रॉयड आगे निकल जाएगा क्योंकि एप्पल में सिर्फ एसओएस इमरजेंसी कम्युनिकेशन होता है, जबकि स्नैपड्रैगन के इस वाले फंक्शन में आप नॉर्मली टेक्स्ट मैसेज भी कर सकते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। ये कुछ अपडेट्स थे टेक्नोलॉजी के जो नए सामने आए हैं, टेक्नोलॉजी की दुनिया में क्या चल रहा है। मैं चाहता तो किसी इसी एक टॉपिक को पकड़कर इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो बना सकता था और वो ठीक करती भी है और मैं कई सालों से यही करता आया हूँ। लेकिन मैंने सोचा कि ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं जिनके बारे में बात करना ज़रूरी होता है, तो एक technology update के साथ मिलकर मैं ऐसी वीडियो बनाऊं जिसमें पूरी दुनिया में मतलब क्या चल रहा है टेक्नोलॉजी के बारे में, इसके बारे में मैं और आप बात करें और नई नई बातें आपको पता चलें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। और अब वक्त है एक टेक टर्म सीखने का, और आज मैं एक नहीं एक्चुअली दो बताने वाला हूं। ओपन सोर्स, ओपन सोर्स क्या होता है? ऐसा कोई भी सॉफ्टवेयर, प्रोग्राम या कोई भी ऐसी चीज डिजिटली जिसका जो सोर्स कोड है, मतलब जिस कोडिंग से वो बना है, वो कोडिंग पब्लिकली फ्रीली अवेलेबल हो, ऐसे सॉफ्टवेयर को ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर कहा जाता है। इसके कोड को एडिट करना, मॉडिफाई करना और फिर से एक ऐसा ही सॉफ्टवेयर बना देना या कुछ मॉड मॉड करके मॉडिफाई करके एक सॉफ्टवेयर बना देना अलाउड होता है। ऐसे सॉफ्टवेयर, प्रोग्राम्स और एप्लीकेशन को ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर या ओपन सोर्स एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहा जाता है। ध्यान दें कि जो फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर होते हैं वो जरूरी नहीं कि ओपन सोर्स हो। फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर वो सॉफ्टवेयर होते हैं जो कोई भी कंपनी, जो प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर ही होते हैं मोस्टली, मतलब वो सॉफ्टवेयर आपको फ्री दे दिए गए हैं लेकिन उसका सोर्स कोड फ्रीली अवेलेबल नहीं है, या आपको किसी शर्त पर ही दिए जाते हैं लेकिन आप इनको फ्री इस्तेमाल कर सकते हैं। ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर को आप फ्री इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके सोर्स कोड को एडिट भी करके वैसा ही दिखने वाला कोई और सॉफ्टवेयर भी बना सकते हैं। आई होप आपको कुछ जानकारी मिली होगी फ्रीवेयर और ओपन सोर्स के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल HACKING में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल HACKING कोर्सेज हैं जो आसान भाषा में आपको इथिकल HACKING सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.